जी, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप तमाम दोस्त खैरियत से होंगे और वीकेंड अच्छा गुजर रहा होगा। फ्राइडे वाले दिन माशाअल्लाह मार्केट की क्लोजिंग बहुत अच्छी थी। चूँकि जिस किस्म के हालात इस वक्त मार्केट में चल रहे हैं उसको सामने रखते हुए एवरेज वॉल्यूम था, मार्केट में थोड़ी सी गहमा-गहमी भी हमें देखने को मिली और सबसे अच्छी बात यह है कि मार्केट ने जो फोर्टी सिक्स थाउजेंड का नफ्सियाती लेवल बन चुका था, गुज़िश्ता दो तीन सेशन से हमने देखा कि मार्केट फोर्टी सिक्स के करीब जाती है, वहाँ से पलट आती है। तो फ्राइडे वाले दिन जो है वो फोर्टी सिक्स को मार्केट ने सस्टेन किया, जो यकीनन मंडे वाले दिन मार्केट को सपोर्ट करेगा। तो हमें होपफुल रहना चाहिए कि फोर्टी सिक्स का जो लेवल है वो इंशाल्लाह क्रॉस कर जाएगा। लेकिन चूंकि मार्केट की जो आरएसआई है उसको हम आगे चल के थोड़ा सा डिस्कस करेंगे, वो जैसे ही मार्केट जो है वो फोर्टी सिक्स से थोड़ा सा मजीद ऊपर जाएगी, इस वक्त अराउंड फोर्टी फाइव फोर्टी सिक्स के होगी आरएसआई, और जैसे ही वो न्यूट्रल जोन में दाखिल होगी यकीनन लोग जो टेक्निकली काम करते हैं वो सेलिंग प्रेशर थोड़ा सा जनरेट करेंगे। लेकिन इस वक्त जो मुल्क के अंदर जो खबरें जनरेट करने की कोशिश की जा रही है, जनरेट का लफ्ज़ मैंने इसलिए इस्तेमाल किया कि एक होप जो है वो दिखा वो बताने की और दिखाने की कोशिश हो रही है। एक पॉइंट ऑफ व्यू से अच्छी बात भी है कि जब तक लोगों को होप नहीं होगी, लोगों का जो एतमाद है डॉलर के ऊपर के डॉलर रखेंगे तो बचेंगे, नहीं रखेंगे तो मर जाएंगे, उससे कम अज़ कम थोड़ी सी जान जब छूटेगी, थोड़ा सा प्रेशर डाउन होगा, तो इकॉनमी को थोड़ा सांस मिलेगा, रुपए को थोड़ा सांस मिलेगा, मार्केट थोड़ा बेहतर परफॉर्म करेगी इंशाल्लाह। दो सौ पचास पॉइंट्स जो है वो मार्केट ने जुमे वाले दिन डाले। आ, कुछ जो हमारे सेक्टर्स हैं उन्होंने बड़ा अच्छा परफॉर्म किया, कुछ के हवाले से जो परफॉर्मेंस है वो ये समझ लीजिए कि वो पाइपलाइन में है और वो है सर्कुलर डेट के हवाले से, चाहे वो गैस का कह लीजिए या ऑयल का कह लीजिए। पहले जो है वो मेरा ख्याल है चूँकि जो हमारा गैस का सर्कुलर डेट है उसको ख़त्म करने की कोशिश की जाएगी और वो ख़त्म करना आसान है, तो उसका जो इम्पैक्ट है यकीनन उसका इम्पैक्ट भी आएगा जब प्राइसेस बढ़ेंगी, लेकिन शायद वो लोग जो है वो बर्दाश्त कर जाएंगे। तो इस पॉइंट ऑफ व्यू से आने वाले दिनों में आ, हमें दोबारा से जो हमारा oil and gas exploration sector है और जो हमारा मार्केटिंग सेक्टर है, ख़ास तौर पर एसएनजीपी और एसएसजीसी के हवाले से अच्छी मूवमेंट जो है वो हमें देखने को मिल सकती है। आगे चलते हैं जी, दो सौ पचास पॉइंट्स के इजाफे के साथ जो सर्किट ब्रेकर की सिचुएशन है, माशाल्लाह से बहुत सारी कंपनीज, ग्यारह कंपनीज अपर कैप हैं, जिसमें निशात चुनिया पावर है, इसके हवाले से खबर आपने यकीनन पढ़ ली होगी। इसके अलावा चश्मा है, फिर सो एंड सो, लेकिन काबिल ज़िक्र वॉल्यूम जो है वो हमें निशात चुनिया पावर में ही देखने को मिला। लोअर कैप की बात करते हैं तो लोअर कैप में कुछ नहीं है और इसके साथ जो है वो हम रिलेट करते हैं जो दो तीन रिजल्ट्स जो थे उस दिन के, उसमें एक तो टेक्सटाइल का था, इसमें कुछ ये कंपनी कितना ख़ास जो है वो चूँकि इसमें काम नहीं होता। इस्माइल इंडस्ट्री के हवाले से बहुत बात हो रही थी कि ये शायद परफॉर्म करने जा रही है। परफॉर्म तो यकीनन इसने किया है, सौ रुपये की अर्निंग बनती है इसकी, 96.17, सौ रुपये लगा लें, लेकिन दिया कुछ नहीं है। ये चीज़ ऐसी है कि जो इन्वेस्टर को डिस्करेज करती है इस किस्म के शेयर्स की तरफ जाने के लिए। उसके बाद अमरेली स्टील है, उसका दो रुपये अट्ठाईस पैसे का नुकसान है। यकीनन स्टील सेक्टर के हालात अच्छे नहीं हैं। एक तो हमारी प्राइसेस बहुत ऊपर जा चुक जा चुकी हैं। स्टील सेक्टर के हवाले से ना एक चीज़ और आप जहन में रखिएगा कि हमारे यहाँ जो स्टील की टेक्नोलॉजी इस्तेमाल होती है, उसमें जो फर्नेस इस्तेमाल होती है वो इलेक्ट्रिक बेस होती है, और चूँकि बिजली की प्राइस बहुत ऊपर जा चुकी है उसकी वजह से इनकी प्राइसेस भी ऊपर गई। दूसरी तरफ ये हुआ कि जो प्रॉपर्टी के ऊपर जो हमने टैक्सेशन की उसकी वजह से कंस्ट्रक्शन के जो मामलात हैं वो मुतासिर हुए। तो दोनों तरफ से चूँकि मार मार पड़ी है, एक तो डिमांड कम हुई, दूसरा प्राइस ऊपर चली गई, जिसकी वजह से स्टील सेक्टर जो है वो सफ़र कर रहा है, जो कि आने वाले दिनों में भी मज़ीद करता हुआ नज़र आ रहा है। इसकी वजह महंगाई भी है, लोगों के पास पैसा नहीं है इस वक्त, लोग बिजली के बिल दें या वो नए घर बनाएं, तो बहुत ज़्यादा जो है वो हालात ख़राब हैं। तो कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज़ फ़िलहाल होती हुई नज़र नहीं आ रही। उसके बाद डॉल है, देखें ना माशाल्लाह से आठ रुपये की अर्निंग है, पच्चीस रुपये का शेयर है और दो रुपये का उसने डिविडेंड दिया है। तो अगर आप इस्माइल इंडस्ट्री को इसके साथ कंपेयर करें तो यहाँ से आपको समझ लगेगी कि अगर आप इसको मिसाल के तौर पर अगर आप बारह आठ छियानवे, बारह को आठ के साथ ज़रब दें तो ट्वेल्व बनता है ना, तो बारह को अगर आप एक शेयर इस्माइल इंडस्ट्री का खरीदें तो उस, उसके पॉइंट ऑफ व्यू से मैं सिर्फ और सिर्फ बात कर रहा हूँ डिविडेंड और ईपीएस के हवाले से, आप इसको इसकी एक्चुअल प्राइस के साथ मत लीजिएगा। मैं सिर्फ ईपीएस पॉइंट ऑफ व्यू से कह रहा हूं कि इसकी ईपीएस आठ है और इसकी 96 है, तो बारह का फर्क आता है कि एक शेयर अगर इस्माइल इंडस्ट्री का है ईपीएस पॉइंट ऑफ व्यू से तो बारह शेयर आपके पास ये आ जाते हैं। उस पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो चौबीस रुपए का डिविडेंड बनता है। तो अब इन्वेस्टर कहाँ जाएगा? वो डॉल की तरफ जाएगा। तो ये चीज़ें होती हैं जो परसेप्शन क्रिएट करती हैं, और ख़ास तौर पर इस वक्त जो हमारी मार्केट की जो सिचुएशन है, तो इन्वेस्टर का ध्यान या मुझ से लोगों का ध्यान ज़्यादा उन्हीं शेयर्स की तरफ जाता है जिनकी यील्ड बेहतर है। ताकि फ़र्ज़ कीजिए अगर आपने वो शेयर ख़रीदा, खुदा ना खास्ता आपको कुछ चार छः आठ महीने एक साल भी अगर होल्ड करना पड़ गया तो कोई बात नहीं, उसकी यील्ड भी तो देखें कहाँ पे जा रही है। तो जो यील्ड है वो आपकी जो डेप्रिसिएशन होगी या आप उस शेयर के अंदर जो फंसे हुए हैं वो काफ़ी काफ़ी हद तक आपको रिलैक्सेशन देगी और आपको इस ऐसा माहौल फ्राहम करेगी कि आप उस शेयर को होल्ड कर सकें। लेकिन अगर आपने इस्माइल इंडस्ट्री जैसा शेयर उठा के रखा होगा, अब मैं ईपीएस की बात नहीं कर रहा कि ईपीएस अच्छी नहीं, ईपीएस बहुत अच्छी है, लेकिन अब वो चूंकि उसने दिया दिलाया ही कुछ नहीं है और उसने सारा का सारा पैसा अपने पास रखा है, लॉन्ग टर्म के लिए देखेंगे तो ठीक है, कंपनी जो है वो नया प्रोजेक्ट शुरू कर सकती है जो उसके पास पैसा है, लेकिन पाकिस्तानी सेठों का हमें पता है कि वो क्या करते हैं। तो इसलिए इस चीज़ को ज़रूर जहन में रखा करें जब भी आपने कोई शेयर खरीदना हो कि उसकी हिस्ट्री देखें कि वो उसका सेठ जो है उसकी नफ्सियात क्या है, कंजूस आदमी तो नहीं है। आगे चलते हैं जी और देखते हैं कि ओवरऑल सिचुएशन जो थी वो मार्केट की कैसी रही। आज जो फीपी लिपि भी थोड़ा सा डिस्कस करेंगे। 256 पॉइंट के इजाफे के साथ मार्केट के अंदर जो ओवरऑल सिचुएशन है, बैंकिंग सेक्टर में भी हमें थोड़ी सी बेहतरी नजर आई, जिसमें एमसीबी और मिज़ान बैंक ने लीड किया। ऑयल एंड गैस एक्सप्लोरेशन में ओजीडीसी और पीपीएल ने परफॉर्म किया। इन दोनों का ताल्लुक जो है वो मैंने जो अभी बात की, आपका जो सर्कुलर डेट ख़त्म होगा गैस का, उसका डायरेक्ट फ़ायदा इन दोनों को होगा, क्योंकि ये दोनों जो है ये गैस की फील्ड्स भी इनके पास हैं, ऑयल एंड गैस एक्सप्लोरेशन है ना, तो इनको बहुत फ़ायदा होगा उस चीज़ से। पोल को और माड़ी को भी यकीनन होगा, लेकिन पोल और माड़ी चूँकि बड़े शेयर्स हैं, ये दोनों छोटे शेयर्स हैं, तो इनके ऊपर जो परसेंटेज वाइज इम्पैक्ट है वो ज़्यादा आएगा। उसके बाद आगे चलते हैं जी, और ये देखिए कि ये जो हमारा सारा का सारा फर्टिलाइज़र सेक्टर है ये क्यों नीचे गया। अब यहाँ से आप इन दोनों चीज़ों को लिंक कर लीजिए, चूँकि ये सब्सिडाइज गैस खाते हैं और गैस की कीमत जब बढ़ेगी तो सब्सिडी कम होगी, जब सब्सिडी कम होगी तो इनकी प्रॉफिटेबिलिटी भी कम होगी। एंग्रो कॉरपोरेशन के ऊपर इटसेल्फ इतना ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि इसका सिर्फ कोई एक प्रोजेक्ट नहीं है, ये तो मदर ऑफ द कंपनीज है ना। लेकिन जो इंडिविजुअल्स हैं, जिस तरह से एफएफसी है या ईफट है या फातिमा फर्टिलाइज़र है, इनको डायरेक्टली इम्पैक्ट आएगा, एफएफबीएल के ऊपर आएगा, क्योंकि ये वो लोग हैं जो सारे के सारे सब्सिडाइज गैस खाते हैं। हालांकि कुछ ज़्यादा सब्सिडीज़ खाते हैं और कुछ कम सब्सिडीज़ खाते हैं, लेकिन रगड़े सारे जाएंगे ये आज या कल। जब तक ये रगड़े नहीं जाएंगे तब तक हमारा सर्कुलर डेट का मामला पूरी तरह से हल नहीं होगा। आगे चलते हैं जी, आगे चलते हैं और सेक्टर वाइज बात करते हैं। कमर्शियल बैंक्स ने माशाल्लाह परफॉर्म किया, फिर टेक्नोलॉजी है, ऑयल एंड गैस है, पावर जनरेशन ने एनसीपीएल की वजह से किया, देन सो एंड सो सब ने दो दो चार चार पॉइंट्स डाले, जो कि बहुत अच्छी बात है। आगे चलते हैं जी और एक खबर है उसको शामिल कर लेते हैं। खबर ये है कि नेपरा ने दोबारा से जो दोबारा से दोबारा से मुराद एक मरतबा फिर एक रुपये छियालीस पैसे जो है वो यूनिट में इजाफा कर दिया है। लोग अभी रो रहे हैं जो पिछले बिल आए थे, उसमें इंडस्ट्री भी शामिल है, उसमें डोमेस्टिक भी शामिल है, उसमें कमर्शियल भी शामिल है।
सबको रगड़ा लगा है। अब ये एक मरतबा फिर है। मैंने चंद दिन पहले भी गुजारिश की थी, मैं आज फिर गुजारिश कर रहा हूँ कि ये मामला जो इलेक्ट्रिसिटी की प्राइसेस का है ये सॉल्व नहीं होगा। सॉल्व से मुराद ये है बिजली पाकिस्तान में सस्ती नहीं होगी, बल्कि ये सिलसिला इसी तरह से ही चलेगा, क्योंकि इस कदर पेचीदगियां हैं प्राइस के स्ट्रक्चर के अंदर और जिस तरह से दिहाड़ियां लगाई गई हैं, ये मामला सीधा नहीं होने वाला, ये इसी तरह से चलेगा और लोगों को इसी तरह से रगड़ा लगेगा जिस तरह से कि लगता आ रहा है। आगे चलते हैं, थोड़ा सा फिपी लिपि भी डिस्कस कर लेते हैं, फिर हम जो है वो वापस जाएंगे कैंडल स्टिक की तरफ। देखिए फिपी लिपि में आ, हम डेली इसको डिस्कस नहीं करते, लेकिन एक आध चीज़ें जो थी वो मैं चाह रहा था आपके साथ डिस्कस हो जाएं। आप ये देखिए कि इस वक्त अगर हम लोकल की बात करें तो लोकल ने जितना माल खरीदा था 22.98 का, उससे ज़्यादा का माल इन्होंने बेच दिया। 24.34 का माल इन्होंने बेचा, यानी कि आप यूं कह लीजिए कि इन इनके पास होल्डिंग ज़ीरो कह लीजिए, बल्कि माइनस में चली गई। जो इनके पास पहले पड़ा था इन्होंने वो भी बेच दिया। अब सवाल ये पैदा होता है कि अगर आप फॉरेनर्स की तरफ जाएं तो फॉरेनर्स ने क्या किया है कि उन्होंने 1.36 मिलियन डॉलर जो है उसकी होल्डिंग है उनके पास, उन्होंने माल ज़्यादा ख़रीदा है, बेचा कम है। और तमाम के अंदर आप देखें तो फॉरेन कॉर्पोरेट्स ऐसी हैं कि जिन्होंने 1.5 की बाइंग की और सिर्फ 0.3 की सेलिंग की एंड 1.20 जो है ये इनकी होल्डिंग में है। अब अगर हम ये देखें कि इनकी सबसे बड़ी होल्डिंग क्या है तो वो बैंक्स है। मैं आपको जो गुज़िश्ता चंद दिनों से कह रहा था, अब ये बात भी एक हकीकत है कि मेरे पास जो पोर्टफोलियो है उसमें बैंक नहीं है। मैं अभी बैंक्स को एवेलुएट कर रहा हूं और कुछ एक दो तीन बैंक्स मेरे नज़र में हैं जिनमें हम पोजीशन बनाएंगे। आज बनाएं, कल बनाएं, मंडे को बनाएं, ट्यूसडे को बनाएं, अगले पूरा वीक मजीद देख लेंगे क्या सिचुएशन चलती है। <clears throat> मैंने आपको गुज़िश्ता काफ़ी अरसे से लगातार एक बात कह रहा हूं कि देखिए जो भी हालात हैं, इंटरेस्ट बढ़ता है लाजमन बढ़ेगा, महंगाई बढ़ रही है इंटरेस्ट रेट बढ़ेगा, बैंक्स कमाएंगे, बैंक्स को मार पड़े पड़ने दें, लेकिन बैंक्स में थोड़ी थोड़ी सी पोजीशन आपको लेनी चाहिए जहां पर आपको बेहतर लगे। ये इंटरेस्ट जो है ये लोगों का आपने देख लिया कि बैंक्स की तरफ बढ़ रहा है, क्योंकि आपको पता है कि बैंक्स ने कमाना है, लोगों ने अपना पैसा घरों में नहीं रखना, अगर घरों में रखेंगे तो इन्फ्लेशन आपका पैसा खा जाएगी और उस उसको खाने से बचाने के लिए आपको पैसा बैंक में रखना पड़ेगा या किसी जगह इन्वेस्ट करना पड़ेगा। और इन्वेस्टमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से चूंकि हमारा हाथ ढीला है, लिहाजा बात जाएगी बैंक्स की तरफ। आगे चलते हैं जी, दोनों एक खबर भी हो गई, फीपी लिपि भी हमने डिस्कस कर लिया और आखिर में जो है वो हम डिस्कस करते हैं आज की कैंडल को। आज से मुराद फ्राइडे की कैंडल, बहुत अच्छी कैंडल है।
वॉल्यूम की बात जिस तरह से कि पहले हो चुकी, एक एवरेज वॉल्यूम है, कम वॉल्यूम नहीं है। एज़ कंपेयर टू हमने देखना होता है कि गुज़िश्ता चार पाँच सात दिन से जो सिचुएशन चल रही है उसके हवाले से अच्छा वॉल्यूम है, एवरेज वॉल्यूम है और बाइंग है, स्टेबिलिटी है थोड़ी सी, गो के वो फॉरेन कॉर्पोरेट्स की है लेकिन है, जब स्टेबिलिटी मौजूद है। और सबसे बड़ी बात यह है कि मार्केट ने जो क्लोजिंग दी है वो 46 के ऊपर दी है, चाहे वो 13 पॉइंट्स ही हों, जबकि इससे पहले मुतवातर मार्केट जो है वो जैसे ही 46 पर जाती रही है देन हमें एक डिक्लाइन देखने को मिलता रहा है। लेकिन मुझे उम्मीद है कि इंशाअल्लाह जो सर्कुलर डेट के ख़त्म होने वाली खबर है और इसके साथ जो डॉलर के ऊपर क्रैकडाउन है, वो दो खबरें हो गई। ये दोनों जो मुस्बत खबरें हैं ये मार्केट को पुशअप करेंगी और मंडे वाले दिन इंशाल्लाह मार्केट अपनी ये जो नफ्सियाती हद है इसको क्रॉस करने की कोशिश करेगी। एक बात। दूसरी बात ये है कि अगर हम टेक्निकली देखें कि आरएसआई क्या कहती है, तो आरएसआई जो है वो इस वक्त मौजूद है 45 के ऊपर। बिल्कुल उसी तरह से हमारा एक आइडिया था कि मार्केट 46 पर होगी तो आरएसआई 50 के करीब होगी या 50 पर होगी, तो उसके बिल्कुल करीब है। अब यहाँ पर दो चीज़ें हैं, जैसे ही मार्केट की आरएसआई 50 पे जाएगी और मार्केट जो है वो कुछ 50 या 100 पॉइंट गेन करेगी तो मार्केट में आपको एक हल्का सा सेलिंग प्रेशर देखने को मिल सकता है। वहां पर आप भी चाहें तो अपनी कुछ प्रॉफिटेबिलिटी कर सकते हैं, प्रॉफिट टेकिंग कर सकते हैं। अगर आप कीप करना चाहें तो स्टॉप लॉस के साथ ज़रूर कीप कीजिएगा। स्टॉप लॉस अभी आपने नहीं भूलना। कुछ लोग ये समझते हैं कि स्टॉप लॉस लगाने का मतलब ये होता है कि आप डे ट्रेडिंग कर रहे हैं, बिल्कुल ऐसा नहीं है। स्टॉप लॉस लगाने का मतलब ये होता है कि आपने जो ट्रेड कैरी ऑन कर रहे हैं उसको आप सिक्योर कर लें। डे ट्रेडिंग और चीज़ है, स्टॉप लॉस कुछ और चीज़ है। तो इंडेक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से स्टॉप लॉस ज़रूर रखिएगा। 46 का अभी भी जो एक नफ्सियाती लेवल है, गो के उसमें स्ट्रॉन्ग हमें नज़र आ रहा है इस वक्त कि वो इंशाल्लाह क्रॉस कर जाएगा, लेकिन हालात और वाकयात और ख़बरें किसी भी वक्त जो है वो बदल सकती हैं। स्टेबिलिटी तो हमारे यहाँ है नहीं, इसलिए स्टॉप लॉस मंगाना लगाना मत भूलिएगा। बस जी आज के लिए सिर्फ इतना ही। खुश रहें, आबाद रहें। मार्केट में अपना पैसा सोच समझ कर लगाइए, स्टॉप लॉस के साथ लगाइए। लंबी पोजीशन बनानी है तो शेयर को अच्छे तरीके से आइडेंटिफाई कीजिए कि आप इसको कितना कितनी देर तक और कितना अरसा बर्दाश्त कर सकते हैं और आपका टारगेट क्या है। लेकिन चाहे आपने एक लॉन्ग पोजीशन ही क्यों ना बना रखी हो, लेकिन उसमें भी स्टॉप लॉस ज़रूर रखिएगा। ये ना हो कि कोई शेयर जो है वो किसी इस लेवल पर चला जाए कि आपने अगर उसको एक साल होल्ड करने का सोच रखा है तो वो आपको एक साल होल्ड करने के बावजूद भी कुछ ना दे और आपने स्टॉप लॉस ना लगाया हो। एवेल्युएशन ज़रूर कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।